साथियों, Namrata's Wholesome Mantra में आपका स्वागत है। आज हम वैराटगढ़ की ट्रैक करने वैराटगढ़ जो वाई के पास पहाड़ी किला है, ये एक दुर्गम किला है और इसका जो नीचे घेरेवाड़ी करके जो गांव है वहां से हम लोग ट्रैक स्टार्ट। आप लोग कभी भी सातारा से पुणे जाते वक्त पाँचवड़ के पास बाएं तरफ देखेंगे तो एक बहुत ऊंचा पहाड़ दिखाई देता है, उसी के ऊपर ये वैराटगढ़ है। वैराटगढ़ एक मजबूत किला था। हम लोगों ने घेरेवाड़ी से दो लड़कों को हमारा गाइड करके लिया हुआ है और ये ट्रैक हमने शुरू की है। थोड़ा सा ट्रैक करके जब हम लोग पहले प्लाटू पे आए हैं, ऊपर जाने के रास्ते के बगल में एक दो सौ मीटर दूर हमारे गाइड ने हमको एक पानी का कुंड दिखाई दिया। ये पानी का कुंड इस काले पत्थर के अंदर है। उसका कहना था कि नीचे घेरेवाड़ी के लोग पुराने ज़माने में इसी पानी का पीने के लिए इस्तेमाल करते थे। तो इस जगह पर दुर्गम किला बना है, उसकी वजह यही है कि यहाँ ऊपर पानी की कोई कमी नहीं थी। ऊपर जाके भी देखेंगे तो बहुत सारे और पानी के टैंक और तालाब हमको यहाँ दिखाई देते। ये कुंड देखने के लिए हमको थोड़ा सा बगल में आना पड़ा, रास्ता नहीं था, फिर भी हम लोग कुंड देख के अभी वापस ऊपर जा रहे हैं। वैराटगढ़ की निर्मित कोल्हापुर के राजा भोज ने ग्यारहवीं शताब्दी में की थी। इस अगल बगल के प्रदेश में जो आदिवासी लोग रहते थे उनको वैराटियंस कहते थे। उन्हीं के ऊपर इस किले का नाम वैराटगढ़ रखा गया। यहाँ से वाई आठ किलोमीटर दूर है और वाई को भी पुरातन काल में वैराट नगरी बोलते थे। बाद में शिवाजी महाराज के वक्त सैन्य के एक टुकड़ी इस किले के ऊपर तैनात थी। इसी के वजह से नीचे किले के अगल बगल में सेलारवाड़ी और मालुसरेवाड़ी ऐसे गांव है। हम लोग जो आए थे वो सेलारवाड़ी, व्यजवाड़ी होके घेरेवाड़ी आए थे और वहाँ से ट्रैकिंग स्टार्ट किया था। रात में बारिश होने की वजह से और बरसात के बाद में हम लोग ये ट्रैक कर रहे हैं। बहुत ऊपर घास है, रास्ता पथरीला भी है और बहुत जगह पे रास्ता दिखाई भी नहीं देता है। ये घास पूरा और प-, पौधे उसके ऊपर आए हुए। वैराटगढ़ के ऊपर जाने वाला रास्ता पथरीला है, बहुत ही स्लिपरी है। हम लोग अभी सुबह के वक्त जा रहे हैं। ऊपर घना कोहरा है, उसी के पीछे वैराटगढ़ का ऊपर वाला वैराटगढ़ छुपा हुआ है। वैराटगढ़ का और इतिहास जानेंगे तो हिंदू पुराण के मुताबिक महाभारत के राजा विराट की राजधानी ये विराटगढ़ था। शिलाहारा राजा भोज के बाद में ये किला यादवों के भी कब्जे में था। एक डेढ़ घंटे के खड़ी चढ़ाई के बाद हम लोग ये जो झंडा लहरा रहा है उसी के पास पहुंचे। ये झंडा कोहरे में छुपा हुआ था, लेकिन बाकी वक्त नीचे से दिशा दर्शक है। यहाँ से ही किले के तरफ जाने वाला रास्ता ऊपर जाता है। नीचे से ये झंडा हम देख सकते हैं। शिवाजी महाराज ने 1673 में वैराटगढ़ और यहाँ के अगल बगल के किले अपने कब्जे में ले लिए थे। संभाजी महाराज के वक्त और उसके बाद मुगलों ने ये किला अपने कब्जे में ले लिया। 1690 में रामचंद्र पंत अमात्य और सचिव शंकराजी गांडेकर उन्होंने ये किला वापस स्वराज्य में शामिल कर दिया। 1699 में औरंगजेब का सरदार हमीदुद्दीन बहादुर उन्होंने ये किला अपने कब्जे में लिया था। यहाँ का किलेदार मोहम्मद इब्राहिम इसको नियुक्त किया गया था। 1704 में मराठों ने ये किला वापस अपने कब्जे में ले लिया था। पेशवे माधवराव के कालखंड में इस किले के ऊपर खंडोजी जाधवराव नाम के किलेदार 30 साल तक 1818 में ये किला अंग्रेजों ने अपने कब्जे में ले लिया। शिवाजी महाराज के वक्त इस किले के किलेदार पिलाजी गोले थे। यहाँ गिरे हुए पत्थर दिख के ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि हम किले के नज़दीक पहुँचे हैं। सामने ही किले का दरवाज़ा है, उसको दाहिने तरफ रखते हुए हम लोग आगे जाते हैं तो यहाँ सात पानी के टैंक या कुंड जो ज्वालामुखी से बना हुआ ऊपर का वैराटगढ़ का हिस्सा है उसी के नीचे दिखाई देते हैं। यह हमारे गाइड ने बताया कि इसको गढ़दा बोलते हैं या गढ़ देवता होता होगा। ये पांडवकालीन है और यही एक रास्ता जो शंकर नगर से होके आता है यहाँ आके मिलता है।
वैराटगढ़ के महादरवाजे पे हम पहुंचे हैं अभी। ये वैराटगढ़ का ऊपर ज्वालामुखी से बना हुआ काला पत्थर का कड़ा ऊपर है, उसी के नीचे सात पानी के कुंड बने हैं, टैंक बने हैं। उसको यहाँ के लोग गर्दा बोलते हैं, गर्दा।
चलो आगे देखते हैं वैराटगढ़ के इस काले पहाड़ के अंदर और क्या रहस्य छुपे हुए हैं। यहाँ से आगे जाते हैं हम लोग तो ऊपर मुख्य दरवाजा है, उसी के बगल से दाहिने तरफ अभी हम लोग जा रहे हैं। वहाँ एक प्राचीन गुफा करके बोर्ड लगाया है। देखो हम गुफा के अंदर पहुँचने के बाद में गुफा पत्थर काट के अंदर बनाई हुआ है, पूरा अंदर अंधेरा है। हमने देखा कि अंदर ये गुफा थोड़ा दूर जाने के बाद में बंद की हुई है। बाहर आके हमको वहाँ यहाँ के एक लोकल पुजारी मिले, वो बोले कि पुराने ज़माने में यहाँ एक आदमी अंदर जाके अनकॉन्शियस हो गया था, उसके वजह से ये रास्ता उन्होंने बंद कर दिया है। उनका कहना था कि ये जो पूरा काला पत्थर है उसके अंदर ऐसे बहुत सारे ये गुप्त मार्ग थे, ये किले के अंदर निकलता था, ऐसा उन्होंने बताया। वैसे ही हमने खंडर या गुप्त मार्ग केंजलगढ़ और रोहिड़ा किले में देखे थे। उसी के श्रृंखला में ये, ये और एक गुफा मार्ग या गुप्त मार्ग हमको यहाँ देखने को वैराटगढ़ पे मिलता है। यही तो यहाँ की खासियत है, किसी को मालूम नहीं कहाँ से कहाँ रास्ते बने हुए हैं। इस गुफा के बगल में ही एक मंदिर है, उसके अंदर बहुत सारी मूर्तियाँ उसको लाल कलर लगा के रखी हुई है। ये यहाँ का लक्ष्मी माता मंदिर है। मंदिर बहुत ही पुराना है। वहाँ से अभी हम लोग किले के दूसरे दरवाजे के तरफ जा रहे हैं। दूसरा दरवा-, दूसरा दरवाज़ा जो महादरवाज़ा है उसको जाने के लिए यही काले पत्थर में कटे हुए स्टेप्स बने हुए हैं। ऊपर जाएंगे तो महादरवाजे के कुछ अवशेष हमको दिखाई देते हैं, लेकिन वो पूरे टूटे हुए हैं। ऊपर पहुंचने के बाद में, किले के ऊपर पहुंचने के बाद में यहाँ भगवा झंडा लहरा रहा है, जो अभी भी इतिहास की साक्ष्य देते हुए वहाँ खड़ा है। किले के ऊपर पहुंचने के बाद ऐसा लग रहा है कि हम लोग दूसरे दुनिया में आ गए। यहाँ एक मंदिर है और मंदिर के अंदर शिवाजी महाराज का स्टैचू और उसी के बगल में चपटदान हनुमान की मूर्ति दिखाई दे रही है। जैसे कि बहुत सारे किले पे यही मूर्ति दिखाई देती है। ये दोनों वॉरियर की मूर्ति एक साथ में है। शिवाजी महाराज की मूर्ति की स्थापना उन्हीं के वंशज उदयन राजे भोसले और संभाजी राजे भोसले ने की हुई है, ऐसा यहाँ बोर्ड दिखाई देता। इस काले चट्टान के ऊपर बने हुए किले के ऊपर पानी की कोई कमी नजर नहीं आती। ये देखो, चार तालाब हमको यहाँ दिखाई दे रहे हैं। आगे जाते हैं तो हमको एक ग्रुप दिखाई दिया, जब हमने उनसे बात की तो सब लोग शिक्षक थे, टीचर्स थे और उनका एक मोटो था, फिट टीचर फिट इंडिया। चलो उन, उनसे ही सुनते हैं उनके बारे में।
इन सबको मिलके एक नई उम्मीद जाग उठी है।
F T F I group Satara तर्फे नमस्कार. आम्ही सातारचे सर्वजण शिक्षक आहोत. तसं शिक्षक नंदुरबार, जळगाव, सांगली, कोल्हापूर सगळीकडचे आहेत. पण या F T F I fit teacher fit India ग्रुपचा उद्देश असा आहे की शक्यतो शिक्षक म्हटलं की निम्म्या अर्ध्या वयाकडं ढळलं की गुडघेदुखी, हार्ट अटॅक, बीपी, शुगर बरेचसे त्रास असलेला माणूस असं ओळखला जातो. तर तसं नसावं. शिक्षक म्हणलं की वर्गात गेल्यानंतर विद्यार्थ्यांना प्रेरणा देणारा असावा आणि विद्यार्थ्यांनी आपल्याकडून काहीतरी घ्यावं. जर शिक्षकच उत्तेजित आणि प्रेरणादायी असेल तरच विद्यार्थी घडू शकतात. हा एकमेव उद्देश आमच्या ग्रुपचा आहे. म्हणून आम्ही या ग्रुपमध्ये सर-, सर्वजण दर रविवारी एक किल्ला करतो.
बर
सर्वसाधारण सकाळी साडेपाच पासून बारा वाजेपर्यंत आमचा प्रोग्राम असतो. बाराला
छत्रपती शिवाजी महाराज के, छत्रपती शिवाजी महाराज के, हर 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 आक्रमण।
अभी हम पहुंचे हैं वैराटगढ़ के वैराटेश्वर महादेव मंदिर। वैराटेश्वर महादेव मंदिर में यहाँ की गढ़ देवता महादेव की पिंड है। अगल बगल में नंदी और तुलसी
की पूजा की हुई है।
यहाँ एक वीरगल भी रखी हुई है। वीरगल, वीरगल जो होती थी पुराने जमाने में, वो कुछ संदेशा के ऊपर लिखा हुआ होता था। वैराटगढ़ की तटबंदी बहुत ही मजबूत थी। कम से कम 20 फुट ये दीवार ऊंची बनाई हुई है और इस दीवार के बीच बीच में वॉच टावर बनाए हुए। नीचे का काला पत्थर का कड़ा इतना ऊंचा होने के बावजूद उसी के ऊपर मजबूती के लिए ये दीवार किले के चारों तरफ बनाई हुई। अभी हम लोग ऊपर है और गाडगे किले का इतिहास बताएगा।
वैराटगड जो आहे तो अकराव्या शतकात राजा भोजने बांधलेला किल्ला आहे. या किल्ल्यावरती शिवाजी महाराजांनी जेव्हा स्वराज्यात किल्ल्याला सामील करून घेतलं तेव्हा या किल्ल्यावरती त्यांनी आपले लष्कर. ह्या किल्ल्याची रचना ही मजबूत असल्यामुळे, याची तटबंदी मजबूत असल्यामुळे या किल्ल्यावरती त्यांनी लष्करी ताफा तयार केला.
किले के ऊपर से अगल बगल का पूरा प्रदेश वाई, पाचगणी, पांडवगढ़, कल्याणगढ़ और यहाँ सातारा, पाँचवड़, चंदन वंदन जैसे किले ऊपर से दिखाई पड़ते हैं। सामने ही एक दूसरा मंदिर है, उसको सती माता मंदिर बोलते हैं। उसके अंदर भी वीरगल रखी हुई है, सती माता की वीरगल यहाँ रखी हुई है, इसलिए उसको सती माता मंदिर बोलते हैं।
तटबंदी की दीवार बहुत ही चौड़ी है, अभी भी पूरी तटबंदी मौजूद दिखाई देती है चारों तरफ किले के। अभी कोहरे में कुछ दिख नहीं रहा है, लेकिन दूर दूर तक का प्रदेश यहाँ से दिखाई देता। ऊपर ऊपर से जो व्यू दिख रहा है वो देखने के लिए आप जरूर आपको वैराटगढ़ ही आना पड़ेगा। ये देखो कितना बड़ा उसका वॉल्स है। यहाँ तटबंदी के अंदर कुछ चोर जो रास्ते जैसा बनाया हुआ है, हो सकता है कि ये चोर रास्ता हो। आगे चलते हैं तो यहाँ घरों के अवशेष दिखाई दे रहे हैं, वही राजवाड़े और पैलेस सदर वह ऐसे यहाँ रुइंस में हमको दिखाई दे रहे हैं। उनकी भी दीवारें बहुत बड़ी बड़ी थी ऐसा लग रहा है। अभी सिर्फ पत्थर गिरे हुए हैं, इसके अंदर क्या राज छुपा है वो हमको मालूम नहीं है। ये देखो कितने बड़े बड़े पत्थर है, बहुत सारे घरों के अवशेष यहाँ दिखाई देते हैं।
वैराटगढ़ की मजबूत तटबंदी और बचे हुए अवशेष से जब हम लोग आगे आ जाते हैं तो जिसके लिए वैराटगढ़ बहुत प्रसिद्ध है, वो चोर रास्ता हमको इस तटबंदी के अंदर दिखाई देता है। सीधा तटबंदी के अंदर से छोटे से जगह से नीचे उतरने का रास्ता है। इस रास्ते से नीचे उतरेंगे तो नीचे मसव करके एक गांव है, वहाँ तक जा सकते हैं, या उधर से आएंगे तो भी इस रास्ते से किले के अंदर आ सकते हैं। लेकिन ये चोर रास्ता एक अजूबा जैसा है और हो सकता है उस वक्त ये पूरा बंद किया होगा तटबंदी के अंदर, मालूम नहीं पड़ता होगा। अभी पत्थर गिरे हुए हैं इसलिए ऊपर के ये खुला दिख रहा है। के अंदर से अंदर बाहर होने के लिए शेर का दिल होना चाहिए ऐसा लगता है।
चोर रास्ते से आगे चलते हैं तो हमें एक पत्थर दिखाई दे रहा है, उसके ऊपर कुछ लिखा हुआ है और भी इधर उधर बहुत सारे अवशेष दिखाई देते हैं। सामने वाला जो पहाड़ दिख रहा है वह इसी किले की माची है और इस चोर रास्ते से नीचे उतर के जाएंगे तो वहाँ भी एक मंदिर है। सामने जो नीचे दिख रहा है उस जगह पे हमारे गाइड जो गाड़गे थे उनके घर 1920 तक उधर थे उस माची के ऊपर। अभी वो लोग नीचे शिफ्ट हो गए हैं। चलो मैं आपका अभी विदा लेता हूँ। आप ज़रूर यहाँ आके वैराटगढ़ की ट्रैक करना, बहुत ही अच्छा और अद्भुत अनुभव था। और Namrata's Wholesome Mantra को ज़रूर सब्सक्राइब करना।